ज़्यादातर लोग इसलिए सफल नहीं हो पाते क्योंकि वो दूसरों की बातों पर ध्यान देते हैं। तो दूसरों की बातों को इग्नोर करना सीखिए। देखिए, आपने बहुत सुना होगा कि पड़ोस वाला क्या कहता है कि यार मेरा लड़का तो ऐसा है वैसा है, तुम्हारा लड़का ज़ीरो है, बिल्कुल तुम्हारे लड़के के अंदर ये कमी है वो कमी है। देखिए, कबीरदास ने एक दोहा कहा था कि निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छबाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। यानी कि जो निंदक होता है वही आपका सच्चा मित्र होता है, वो आपकी कमियों को बताता है, उसकी बातों को सुनिए और अपने अंदर जो सुधार है उसको कीजिए, ठीक है। तो निंदा करने वाले से घबराइए मत, जब आप सफल हो जाएंगे तो निंदा करने वालों की राय ऑटोमेटिक बदल जाएगी। देखिए, आज है 27 सितंबर और आज की वीडियो में टोटल हम 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर पर चर्चा करेंगे और साथ में इनसे जुड़े जितने भी स्पेशल फैक्ट होंगे उन पर पूरे डिटेल में हम चर्चा करेंगे। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल जो है उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे टेलीग्राम चैनल पे, दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF link मिल जाएगी। और देखिए, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय दुग्ध दिवस यानी कि नेशनल मिल्क डे कब मनाया जाता है। तो देखिए, जो राष्ट्रीय दुग्ध दिवस है यानी कि नेशनल मिल्क डे है, इसको हम उन छब्बीस नवंबर को हर साल मनाते हैं। सवाल ये उठता है कि 26 नवंबर को ही राष्ट्रीय दुग्ध दिवस क्यों मनाया जाता है। देखिए, आपको बता दूं, ये दिवस सबसे पहले मनाया गया था 26 नवंबर 2014 को और ये दिन जो है डॉक्टर वर्गीस कुरियन के सम्मान में मनाया जाता है, जिनको भारत में श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। देखिए, अंग्रेजी में पूछा जाता प्रश्न कि who is the father of white revolution in India, यानी कि भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसको माना जाता है। तो ये व्यक्ति है डॉक्टर वर्गीस कुरियन, ठीक है। देखिए, एक और दिवस है जो आपका विश्व दुग्ध दिवस के नाम से जाना जाता है। तो विश्व दुग्ध दिवस को हम संयुक्त राष्ट्र के द्वारा हर साल 1 जून को मनाते हैं, यानी कि संयुक्त राष्ट्र इसका आयोजन करता है और हम पूरी दुनिया में सेलिब्रेट करते हैं 1 जून के दिन विश्व दुग्ध दिवस। और जो हमारा राष्ट्रीय यानी कि भारतीय दुग्ध दिवस है ये 26 नवंबर को मनाया जाता है। किसके सम्मान में? डॉक्टर वर्गीस कुरियन के सम्मान में। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान दिवस कब मनाया गया। देखिए, बहुत सारे बच्चों ने कल कमेंट बॉक्स में कमेंट किया था कि सर संविधान दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो देखिए, मैं सबको रिप्लाई तो नहीं कर पाया, लेकिन अभी मैं फिर से बोल देता हूँ एक साथ सभी लोगों को, जितने व्यूवर्स हैं, आप सभी लोगों को संविधान दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो देखिए, संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया गया है। देखिए, भारत में देश के संविधान को अपनाने की वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए हर साल 26 नवंबर को संविधान दिवस यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाया जाता है।
देखिए उन्नीस सौ उनचास की बात है, उन्नीस सौ उनचास में आज ही के दिन यानी कि 26 नवंबर के दिन संविधान को अपनाया गया था, जो कि 26 जनवरी 1950 को लागू हो गया था, जिससे भारत के इतिहास में एक नए युग की शुरुआत हुई थी। देखिए आपको पता होगा कि 2015 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125वीं जयंती हमने सेलिब्रेट की। तो पूरे साल यानी कि पूरे 2015 में जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जो है 125वीं जयंती पूरे धूमधाम से मनाई जा रही थी। उसी समय भारत सरकार ने 19 नवंबर को अनाउंसमेंट कर दिया कि अब जो है 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और देखिए इससे पहले जो आपका ये 26 नवंबर का दिन हुआ करता था, ये जो है कानून दिवस यानी कि लॉ डे के रूप में मनाया जाता था। लेकिन 26 नवंबर को ये कानून दिवस बदल गया संविधान दिवस के रूप में, ठीक है। तो अब 26 नवंबर को हम क्या मनाते हैं, भारतीय संविधान दिवस यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन डे। और पहले इस दिवस का नाम क्या था, कानून दिवस नाम था, इसको भी याद रखिएगा। तीसरा प्रश्न हमारा है कि हाल ही में साहित्य अकादमी अवार्ड विजेता किस प्रसिद्ध असमी कवि का 69 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो देखिए ये साहित्य अकादमी अवार्ड विजेता आपके थे सनंत तांती, ठीक है। तो जबकि सनंत तांती हैं, इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था 2016 में। और इनका एक कविता संग्रह है कैलोइर दिनतो अमार होबो, तो इसका हिंदी में मतलब है कल का दिन हमारा होगा। तो आज आपने थोड़ा सा असमी भी सीख लिया, कल का दिन हमारा होगा, इसको असमी में क्या कहेंगे, कैलोइर दिनतो अमार होबो। ये कविता संग्रह है किसकी, सनंत तांती की। सनंत तांती कौन है, ये एक असमी कवि है और इसी कविता संग्रह के लिए इनको 2016 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया था। और ये अब हमारे बीच में नहीं रहे, यानी कि इनका निधन हो चुका है। चौथा कि हाल ही में किस देश ने आम जनता के लेदर कोट पहनने और इसकी बिक्री पर रोक लगा दी है? देखिए ये क्वेश्चन जितना मज़ेदार है उतना ही एक तरीके से कहा जाए इम्पोर्टेंट भी एग्जाम के लिए। देखिए एक देश है उत्तर कोरिया, यहाँ पे अजीबो गरीब घटनाएं होती रहती हैं। यहाँ का एक तानाशाह है जिसका नाम है किम जोंग उन, जो सुप्रीम लीडर है नॉर्थ कोरिया का, जो कि अपने परमाणु परीक्षणों के लिए काफ़ी चर्चा में रहता है। जब चाहे तब ये मिसाइल वगैरह दाग के परीक्षण कराते रहता है। तो देखिए किम जोंग उन जो है ये कोट वगैरह पहनने का बहुत शौकीन है, खासतौर से लेदर के कोट। तो ये इसने एक लेदर का कोट पहना था और इसकी लेदर की जो कोट थी इसकी नकल की गई कुछ कंपनियों के द्वारा और उसको फिर मार्केट में उतार दिया गया। तो इसने सोचा कि ससुरा हम जो पहन रहे हैं वो तुम लोग कहाँ पहन रहे हो, मैं एक खास इंसान हूँ, तुम ससुरे आम आदमी हो, ठीक है। तो ये इनका विचारधारा है किसका, किम जोंग उन का।
तो ये थोड़ा सा चिढ़ गए और इन्होंने पूरे देश में कहा कि अब कोई भी लेदर का जैकेट नहीं पहनेगा, इसकी बिक्री भी नहीं कर सकेगा, केवल और केवल मैं पहनूंगा, ठीक है। तो उत्तर कोरिया में इसीलिए जो है ये लेदर कोट पहनने और इसकी बिक्री पर और रोक लग गया है। उम्मीद है ये स्टोरी सुन के आपको अब ज़िंदगी भर कभी नहीं भूलेगा कि किस देश में लगा है। देखिए नॉर्थ कोरिया यानी कि उत्तर कोरिया की बात करें तो इसके सुप्रीम लीडर कौन है? किम जोंग उन है और कैपिटल है प्योंगयांग, करेंसी है नॉर्थ कोरियन वॉन और यहाँ की जनसंख्या है दो दशमलव पाँच आठ करोड़। अगला प्रश्न है कि कुवैत के नए प्रधानमंत्री कौन बने? देखिए जो आपका कुवैत देश है, यहाँ की मुद्रा सबसे बड़ी है, ठीक है, बहुत है, मतलब हमारा मतलब कुवैत का एक रुपया इंडिया के लगभग 200 प्लस यानी कि 220, 218 ऐसे इतने के बराबर होता है, ठीक है। तो काफ़ी संपन्न देश है क्योंकि यहाँ पे क्रूड ऑयल यानी कि जो आपका ये कच्चा तेल है पेट्रोलियम वाला, तो ये काफ़ी मात्रा में इसका वहाँ से उत्पादन होता है और पूरी दुनिया में सप्लाई होता है और उसका व्यापार करके ये बहुत पैसा कमाता है कुवैत। तो कुवैत के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? इनका नाम है Sheikh Sabah Al Khalid Al Sabah. मतलब नाम में दो बार सबा लगाना जरूरी था इनका। देखिए एक ट्रिक भी बन गया, दो बार सबा मिले तो ये कुवैत के प्रधानमंत्री का नाम है। तो Sheikh Sabah Al Khalid Al Sabah, ठीक है, तो ये कुवैत के नए प्रधानमंत्री बने हैं। देखिए जो शेख सबा हैं, इन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक सऊदी अरब में कुवैत के राजदूत के रूप में और इस्लामिक सहयोग संगठन यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन में दूत के रूप में भी काम किया था इससे पहले। और इनको सऊदी अरब के द्वारा उन्नीस सौ अंठानवे में प्रथम श्रेणी के किंग अब्दुल अजीज के आदेश से भी सम्मानित किया गया था। तो ये चीज़ याद रखिएगा एक्स्ट्रा में। देखिए कुवैत की बात करें तो ये आपका मिडिल ईस्ट एशिया में स्थित है, कैपिटल इसकी है कुवैत सिटी। कुवैत की करेंसी है कुवैती दिनार और कुवैत की पॉपुलेशन है बयालीस दशमलव सात लाख। और कुवैत की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? अरबिक है। छठवां प्रश्न की सैंतीसवां भारत इंडोनेशिया कॉर्पोरेट अभ्यास कहाँ पर आयोजित किया गया? तो देखिए जो सैंतीसवां Bharat India sorry Bharat Indonesia corporate अभ्यास है, ये अभी हाल ही में हिंद महासागर यानी कि इंडियन ओशियन में आयोजित किया गया था। देखिए भारत और इंडोनेशिया के बीच में सुरक्षा और संरक्षा सुनिश्चित करने के लिए इस अभ्यास का जो आयोजन है ये एक साल में दो बार किया जाता है। और पहली बार इस अभ्यास का आयोजन कहाँ पे किया गया था, कब किया गया था? देखिए ये अभ्यास सबसे पहली बार 2002 में किया गया था। और इस बार का जो ये अभ्यास हुआ है सैंतीसवां भारत इंडोनेशिया कॉर्पोरेट अभ्यास, तो देखिए ये हिंद महासागर में आयोजित किया गया और इस अभ्यास में भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस खंजर और डोनियर समुद्री गश्ती विमान ने पार्टिसिपेट किया था।
और इंडोनेशिया की नौसेना की तरफ से उसके जहाज के आर आई सुल्तान थाहा सैफुद्दीन तीन सौ छिहत्तर ने इस अभ्यास में भाग लिया था। देखिए कभी कभी पूछ लेता है एग्जामिनर, अगर कोई पागल टाइप का मिल जाता है तो वो अभ्यास के बारे में पूछेगा और कहेगा यार इसमें भारत के किस युद्धपोत ने पार्टिसिपेट किया था। तो ऐसे इसको पूरा स्क्रीनशॉट लेके नोट कर लीजिएगा, जितना चीज़ें मैं दे रहा हूँ बहुत सेलेक्टिव होती हैं। देखिए इंडोनेशिया के साथ भारत और भी अभ्यास करता है कॉर्पोरेट के अलावा। देखिए भारत इंडोनेशिया के साथ समुद्र शक्ति नामक एक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास करता है, साथ में गरुड़ शक्ति नाम का एक संयुक्त सैन्य अभ्यास भी करता है भारत इंडोनेशिया के साथ में। तो गरुड़ शक्ति, समुद्र शक्ति और कॉर्पोरेट, ये तीनों अभ्यास भारत इंडोनेशिया के साथ करता है। सातवां की contest contested lands India China and the boundary dispute किसकी लिखी गई पुस्तक है? तो देखिए जो आपका contest land India China and the boundary dispute जो है ये मरूफ रजा की लिखी गई पुस्तक है। देखिए ये पुस्तक जो आपकी है मरूफ रजा की, ये पुस्तक तिब्बत और चीन के साथ भारत की सीमा निर्माण के इतिहास को दर्शाती है और औपनिवेशिक काल के बाद इतिहास की व्याख्याओं से उपजी वर्तमान भारत चीन सीमा विवाद का विश्लेषण करती है। देखिए मरूफ रजा की जो ये पुस्तक है contested land India China and the boundary dispute, ये आपका जनवरी 2022 में पब्लिश होगा, ठीक है। देखिए मरूफ राजा की अन्य पुस्तकें हैं, मतलब ये पुस्तक तो आपने जान ही लिया contested lands India China and the boundary dispute, इसके अलावा इन्होंने अन्य पुस्तकें भी लिखी हैं। देखिए मरूफ रजा की अन्य पुस्तकों में शुमार है कश्मीर अनटोल्ड स्टोरी, और इसको इकबाल चंद्र मल्होत्रा के साथ सहलेखन में इसको लिखा था इन्होंने। और एक और पुस्तक है शौर्य गाथा, शौर्य गाथा भारत के वीर सेनानी, इस पुस्तक का पूरा नाम है, और लेफ्टिनेंट कर्नल शिवदान सिंह के साथ मिलकर सहलेखन किया था मरूफ रजा ने। और इनकी एक और पुस्तक है वार डिस्पैचेज उन्नीस सौ इकहत्तर, तो इस पुस्तक को मरूफ राजा ने brigade brigadier B S Mehta के साथ में सहलेखन में लिखा था। आठवां प्रश्न की हाल ही में पीएम मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले के जेवर में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की आधारशिला रखी है? तो देखिए जिला आपका गौतम बुद्ध नगर है। इस प्रश्न को आप लोग जो है मैक्सिमम लोग जानते होंगे, लेकिन जो चीज़ें आसान होती है उसी में एग्जाम में मिस्टेक हो जाता है, आपने देखा होगा, अनुभव किया होगा अगर आपने एग्जाम दिया है तो। अब याद रखिए कि प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में जो है, यानी कि गौतम बुद्ध नगर जिले में वहाँ पे एक प्लेस है जो जेवर, ठीक है, तो जेवर में बना एक नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है इसकी आधारशिला रखी है। देखिए इस हवाई अड्डे को ज्यूरिख एयरपोर्ट इंटरनेशनल एजी के द्वारा 1330 एकड़ भूमि क्षेत्र में विकसित किया गया है और इस हवाई अड्डे के सितंबर 2024 तक चालू होने की उम्मीद है। और एक बार चालू होने के बाद ये हवाई अड्डा जो होगा ये भारत का सबसे बड़ा हवाई अड्डा और देश का पहला शुद्ध शून्य उत्सर्जन हवाई अड्डा भी होगा। तो ये जो आखिरी लाइन मैंने बताई है कि ये भारत का सबसे बड़ा हवाई अड्डा होगा 2024 में जब ये बनकर तैयार हो जाएगा पूरी तरीके से, और ये भारत का पहला शुद्ध शून्य उत्सर्जन हवाई अड्डा भी होगा। पेज का स्क्रीनशॉट लेके पूरा डिटेल जो है उसको नोट कर लीजिएगा। देखिए मंथली करंट अफेयर का वीडियो इस महीने के लास्ट में मैं जो है अपलोड करूंगा और उसको सभी लोग जो है देख के और सारी मतलब कंटेंट को जो है सारे रिवाइज कर लेंगे। देखिए मंथली करंट अफेयर मतलब एक माध्यम होता है पूरे महीने को कम मतलब पूरे महीने के करंट अफेयर को कम समय में रिवाइज करने का, क्योंकि देखिए दो से तीन घंटे में आपका पूरा लगभग पूरे महीने का जो न्यूज़ है वो तैयार हो जाता है, मतलब इकट्ठे जो है आप उसको देख लेते हैं। साथ में आप कमेंट बॉक्स में आंसर दे दे के जो है रिवीजन भी कर लेते हैं। देखिए मेरा एक और चैनल है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करके जो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पे भी आपको आप कंटेंट्स मिलेंगे और हो सके अगले महीने से वहीं पे आपको सारे कंटेंट मिले। अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय वित्त और कारपोरेट मामलों के मंत्री निर्मला सीतारमण ने कितने वर्ष तक की आयु की लड़कियों के लिए अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए जम्मू कश्मीर बैंक की तेजस्विनी और हौसला योजना नाम से दो योजनाएं शुरू की हैं? तो देखिए जो आपकी तेजस्विनी और हौसला योजनाएं हैं ये 18 से 35 वर्ष के बीच की लड़कियों के लिए शुरू किया गया है केंद्रीय वित्त और कारपोरेट मामलों की मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा। आइए थोड़ा सा इन दोनों योजनाओं के बारे में जान लेते हैं क्या क्या है इसके विशेष महत्व। देखिए जो आपका तेजस्विनी योजना है तो इस योजना का लक्ष्य है युवा महिलाओं को उनकी विशेषज्ञता, योग्यता और स्थानीय परिस्थितियों के अनुकूल लाभकारी स्वरोजगार उद्यम स्थापित करने के लिए पाँच लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता प्रदान करना। और जो तेजस्विनी योजना है ये 18 से 35 वर्ष के बीच की महिलाओं को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए पाँच लाख रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान करने पर केंद्रित है। और दूसरा जो आपका हौसला योजना है तो देखिए वर्तमान में महिला उद्यमियों को उनके संबंधित क्षेत्रों को रोल मॉडल के रूप में सशक्त बनाने के लिए जम्मू कश्मीर व्यापार संवर्धन संगठन के तहत इस हौसला योजना को शुरू किया गया है। और देखिए जम्मू कश्मीर में केंद्रीय वित्त और कारपोरेट मामलों की मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक और योजना शुरू की थी इन तेजस्विनी और हौसला योजना के अलावा। देखिए निर्मला सीतारमण ने जम्मू और कश्मीर में पर्यटन के विकास के लिए पंजाब नेशनल बैंक की शिखर और शिकारा योजना को भी शुरू किया। देखिए शिकारा होता क्या है, मैंने तो पढ़ा है, आपने अगर नहीं पढ़ा तो आज मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक नाव दिख रही है, नाव में एक छोटा सा तंबू लगा है, इसमें सोने की भी जगह होती है, बैठने की भी जगह होती है, तो इसको हम शिकारा कहते हैं। देखिए शिकारा जो है जो आपका जम्मू कश्मीर की डल झील वगैरह है तो वहाँ पे ये काफ़ी चलता है, लोग जाते हैं किराए पे, मतलब इसको बुक करते हैं और आनंद लेते हैं डल झील में, ठीक है।
तो जो आपका शिखर योजना है ये होटल, टूर और पर्यटन उद्योग के लिए दो करोड़ रुपए तक की ऋण आवश्यकता को पूरा करने पर केंद्रित है। और जो आपका शिकारा योजना है, शिकारा योजना के तहत कश्मीर घाटी में शिकारों की खरीद मरम्मत के लिए पंद्रह लाख रुपए की सहायता प्रदान की जाएगी इस योजना के तहत। तो ये आपकी है शिखर और शिकारा योजना जो कि पर्यटन से संबंधित है। शिकारा यहाँ पे दिख रहा है, शिखर का शिखर योजना मैंने बता दिया। शिखर योजना के तहत जो होटल, टूर और पर्यटन उद्योग हैं, इनको दो करोड़ रुपए तक की ऋण आवश्यकताओं को पूरा करने पर जो है मतलब ये योजना केंद्रित है। यानी कि जितने होटल वोटल वाले हैं उनको दो करोड़ रुपए तक का लोन देगी पीएनबी यानी कि पंजाब नेशनल बैंक। किस लिए? ताकि वो नए होटल बना सकें, होटलों की मरम्मत कर सकें, ताकि पर्यटन को बढ़ावा मिले जम्मू कश्मीर में। अगला कि हाल ही में किसने सी एस I R जिज्ञासा कार्यक्रम के तहत बच्चों के लिए भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब लॉन्च की? तो देखिए बच्चों के लिए जो भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब है इसको अभी हाल ही में जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया है। देखिए जितेंद्र सिंह केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं वर्तमान में। इन्होंने सी एस I R जिज्ञासा कार्यक्रम के तहत बच्चों के लिए भारत की पहली वर्चुअल साइंस लैब को लॉन्च किया है। इस साइंस लैब से देश भर के वैज्ञानिक वैज्ञानिकों से जो स्कूली छात्र होंगे ये जुड़ सकेंगे। यानी कि भारत में जितने भी स्कूल के स्टूडेंट हैं ये वैज्ञानिकों से जुड़ सकते हैं इस वर्चुअल साइंस लैब के माध्यम। ग्यारहवां प्रश्न है कि conversations India's leading art historian engage with 101 themes and more किसकी लिखी गई पुस्तक है? तो देखिए इस पुस्तक को लिखा है ब्रजेंद्र नाथ गोस्वामी ने। याद रखिएगा conversations India's leading art historian engage with 101 themes and more जो है इस पुस्तक को लिखा है ब्रजेंद्र नाथ गोस्वामी ने। देखिए आपको बता दूं जो आपके ब्रजेंद्र नाथ गोस्वामी हैं प्रतिष्ठित इतिहासकार हैं और इनको पद्म पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। इन्होंने जो है भारतीय कला पर एक नई किताब लिखी है और इस किताब का शीर्षक क्या है? Conversations India's leading art historian engage with 101 themes and more. और देखिए इस पुस्तक को पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया के द्वारा प्रकाशित किया गया है। तो याद रखिएगा conversations India leading art historian engage with 101 themes and more जो है इस पुस्तक को लिखा है भारत के एक प्रतिष्ठित इतिहासकार और पद्म पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति ब्रजेंद्र नाथ गोस्वामी ने। बारहवां प्रश्न है, नाइटहुड ऑफ पार्ट गुल्फा से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो देखिए अभी हाल ही में एस के सोहन राय को जो है नाइटहुड ऑफ पार्ट गुल्फा से सम्मानित किया गया है। ये केरल से बिलोंग करते हैं, केरल के निवासी हैं डॉक्टर एस के सोहन राय। और देखिए डॉक्टर एस के सोहन राय को व्यापार और फिल्मों में इनके मानवीय और पर्यावरण संरक्षण प्रयासों के लिए नाइटहुड आप पार्ट गुल्फा से सम्मानित किया गया है और ये इस सम्मान को पाने वाले पहले भारतीय भी हैं, यानी कि अब तक ये सम्मान किसी को मिला नहीं था।
और डॉक्टर एस के सोहन राय को अभी हाल ही में ये मानद उपाधि जो है एनुस डोमिनी 2021 के पाठ गुल्फा के निवेश के दौरान आयोजित सम्मेलन समारोह में प्रदान की गई है। ये सम्मेलन अभी हाल ही में बेसिलिका के सांता क्रोस और Palazzo di Porta Guelfa Florence Italy में आयोजित किया गया था, ठीक है। और अगला है कि हाल ही में किस व्यक्ति ने Pondicherry co op milk producers limited union limited के साथ व्यक्तिगत डेयरी किसानों के तीन लाख रुपए तक के वित्त पोषण के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो ये समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर भारतीय स्टेट बैंक के साथ किया गया। याद रखिएगा कि भारतीय स्टेट बैंक ने Pondicherry cooperative milk producers union limited के साथ व्यक्तिगत डेयरी किसानों को तीन लाख रुपए तक के वित्त पोषण के लिए समझौता किया है। देखिए ये ऋण समझौता जो है ये एसबीआई बैंक के योनो एप्लीकेशन के माध्यम से उपलब्ध होगा। एसबीआई ने नियमित आधार पर वाणिज्यिक डेयरियों को दूध की आपूर्ति करने वाले व्यक्तिगत डेयरी किसानों के वित्त पोषण के लिए सफल, सरल और तेज कृषि ऋण नामक एक प्रौद्योगिकी उत्पाद को पेश किया हाल ही में, ठीक है। तो इसी के माध्यम से ये ऋण दिया जाएगा और इसमें ये जो आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का योनो एप्लीकेशन होगा, इसी के माध्यम से ये ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में तीन चीज़ें याद रखिएगा। जो सबसे ज़्यादा पूछा था कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना एक जुलाई 1955 को हुई थी। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खारा, इसका मुख्यालय मुंबई में है। चौदहवां की हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किस जिले के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम आदिवासी आइकॉन तांत्या भील के नाम पर रखने की घोषणा की है? तो देखिए अभी हाल ही में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के भोपाल जिले के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम आदिवासी आइकॉन तांत्या भील के नाम पर रखने की घोषणा कर दी है। तो अब जो आपका पाताल पानी रेलवे स्टेशन था ये तांत्या भील के नाम पे अब जाना जाएगा। ये आपका भोपाल जिले में स्थित है, मध्य प्रदेश के। तांत्या भील के बारे में जान लेते हैं क्योंकि इनके बारे में ये चर्चा में है, इनके बारे में एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए जो तांत्या भील है इनको आदिवासियों के द्वारा इंडियन रॉबिन हुड के नाम से जाना जाता था। और जो आपके मध्य प्रदेश के सीएम हैं इन्होंने ये घोषणा की कि इसके साथ में यानी कि जो आपका ये भोपाल में स्थित जो पाताल पानी रेलवे स्टेशन था तो ये अब तांत्या भील के नाम से तो जाना ही जाएगा, लेकिन इसके अलावा दो अन्य स्थलों भंवर कुआँ चौराहे को और एम आर दस बस स्टैंड का नाम भी तांत्या भील के नाम पर रखा जाएगा। और देखिए विशेष रूप से जो भोपाल का हबीबगंज रेलवे स्टेशन है इसका नाम हाल ही में एक आदिवासी रानी कमलापति के नाम पर रखा गया था, जो मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था। तो पिछले करंट अफेयर को देखते रहिए, रिवाइज करते रहिए। पंद्रहवां प्रश्न की हाल ही में बांग्लादेश के किस क्रिकेटर एवं टी ट्वेंटी कप्तान ने टेस्ट फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है?
तो देखिए, बांग्लादेश के ये क्रिकेटर आपके हैं महमूदुल्लाह रियाद। इन्होंने अभी हाल ही में टी ट्वेंटी सॉरी मतलब ये टी ट्वेंटी टीम के कप्तान थे बांग्लादेश के, इन्होंने टेस्ट फॉर्मेट से संन्यास ले लिया, यानी कि अब ये टेस्ट मैचेस नहीं खेलेंगे। देखिए, वर्तमान में जो आपके महमूदुल्लाह रियाद हैं, ये वर्तमान में बांग्लादेश क्रिकेट टीम के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल प्रारूप के टीम के कप्तान हैं, इसको याद रखिएगा आप। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट भी, तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे और वीडियो को पहले लाइक कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए, पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति चुन डू हुआन का निधन हो गया, बताइए। अगला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने दुनिया का पहला डार्ट मिशन लॉन्च किया है, बताइए। और अगला कि हाल ही में अब्दुल्ला हमदोक किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए, बताइए। और अगला कि हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में Rani Gaidinliu tribal freedom fighters museum की नींव रखी, बताइए। और अगला है कि निम्न में से किस राज्य ने तीन राजधानी वाले विधेयक को निरस्त करने की घोषणा की है, आंसर बताइए। देखिए, कल मैंने तो क्वेश्चन पूछा नहीं था, तो कल के क्वेश्चन हमने का आंसर आपको आज देना नहीं है, कल मैं पूछूंगा और कल मैं आंसर भी दूंगा फिर से, ठीक है। तो मिलते हैं कल के सेशन में। जय हिंद, जय भारत।